Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, अगर आप भी एक YouTube क्रिएटर हैं और आपकी वीडियोस के ऊपर व्यूज़ नहीं आते, 20, 40, 50, 60 व्यूज़ आकर रुक जाते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही काम की होने वाली है, क्योंकि यहाँ पर हम बात करने वाले हैं YouTube के बिफोर एंड आफ्टर फीचर्स के बारे में, जिसको करने के बाद हमारे YouTube चैनल के ऊपर बहुत ही तेज़ी से ग्रोथ आने लग जाती है। तो चलिए फ्रेंड्स, फटाफट से वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक भी करना। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको हमारे फ़ोन की स्क्रीन यहाँ पर दिख रही होगी, लेकिन उससे पहले मैं आपको कुछ बताना चाहता हूँ। फ्रेंड्स, YouTube के कुछ ऐसे फीचर्स हैं जिनके बारे में हमें पूरी तरह से पता नहीं होता और हम सिर्फ अपने YouTube पर काम करते चले जाते हैं, लेकिन उनकी जानकारी ना होने की वजह से हमें प्रॉपर जो रिजल्ट मिलना चाहिए ना वो नहीं मिलता। हमें रिजल्ट मिलता है लेकिन थोड़ा बहुत, जैसे कि 10, 20, 50, 100, 150 व्यूज़ इस तरह से आते हैं, लेकिन जो आने चाहिए, क्योंकि हम मेहनत बहुत करते हैं वीडियो बनाने में, लेकिन प्रॉपर व्यूज़ जो आने चाहिए ना वो नहीं आते। तो यहाँ पर YouTube का एक ऐसा फीचर है जिसको अगर आप यूज़ करेंगे तो आपके वीडियोस पर जितने व्यूज़ पहले आते थे उससे कहीं ज़्यादा तादाद में आपके वीडियोस पर व्यूज़ आने लग जाएंगे और आपका चैनल बहुत जल्दी से ग्रो कर सकता है। तो चलिए फ्रेंड्स बताते हैं क्या। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं अपने YouTube स्टूडियो को खोल लेता हूँ सबसे पहले। तो ये देखिए हमारा चैनल है। तो ठीक है, यहाँ पर फ्रेंड्स एक YouTube का एक फीचर्स है जो कि आपको यहाँ एनालिटिक्स के अंदर जाकर मिलता है। तो चलिए हम यहाँ पर एनालिटिक्स पे पहले क्लिक कर लेते हैं। तो जब आप यहाँ पर एनालिटिक्स पे जाएंगे ना फ्रेंड्स, तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा ऑडियंस का। तो दोस्तों, सभी YouTube चैनल या वीडियोस ऑडियंस से ही रिलेटेड होती हैं। ऑडियंस अगर आपके चैनल पर आ रही है, वीडियोस पर आ रही हैं, तो व्यूज़ भी ऑटोमेटिक ही आएगा। हम चाहे कुछ भी सेटिंग वगैरह कुछ भी कर लें, लेकिन जब तक ऑडियंस के पास हमारी वीडियोस नहीं पहुंचेगी तो व्यूज़ आएंगे ही कहाँ से। तो ये समझने वाली चीज़ है दोस्तों। तो दोस्तों ये फीचर जो है वो YouTube ने हम लोगों को दिया हुआ है इसलिए कि हम इसका प्रॉपर तरीके से यूज़ कर सकें, लेकिन हम इसका यूज़ ही नहीं करते, क्योंकि हम इसको देखते तो हैं लेकिन इसका प्रॉपर यूज़ ही नहीं समझ पाते कि आखिर इसको यूज़ क्या करना है। तो देखिए फ्रेंड्स, अब यहाँ पर आके ना ये ऑडियंस पे हमें यहाँ पर क्लिक करना है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर इस तरह का आपको ये पेज मिलेगा। अब आपको यहाँ पर ये कुछ चीज़ दिख रही होंगी, ये बार्स बने हुए हैं। दोस्तों ये असल में है क्या, जो आपकी ऑडियंस है, यानी कि आप जो कंटेंट बनाते हैं और जो आपका कंटेंट जिस ऑडियंस के पास जाता है वो ऑडियंस किस वक्त YouTube चला रही है, वो उसका डाटा ये है फ्रेंड्स। अब मान लीजिए आप किसी भी टाइम पर वीडियो अपलोड कर रहे हैं, लेकिन आपकी ऑडियंस जो मान लीजिए आप टेक्निकल बनाते हैं, आप मान लीजिए फ़नी बनाते हैं, तो उस टाइम आपकी ऑडियंस YouTube ही नहीं चलाती होगी, तो आपके व्यूज़ आएंगे कहाँ से, ठीक है। तो यहाँ पर हमें ये हिंट मिलता है और ये हिंट हमें YouTube ही दे रहा है कि आपकी ऑडियंस इस टाइम पर वीडियोस देखती है या YouTube चलाती है। तो अब हमें जब ये हिंट मिल गया तो हमें क्या करना है, हमें इसी टाइम पर वीडियोज़ अपलोड करनी चाहिए, क्योंकि हमारी ऑडियंस के हिसाब से जब हम वीडियोस अपलोड करेंगे तो डायरेक्ट हमारी ऑडियंस के पास जाएगा और हमारी ऑडियंस जो कि उस टाइम वीडियोस देख रही है, YouTube चला रही है, तो वो यकीनन हमारी वीडियोस को भी देखेंगे। मान लीजिए अगर 5% भी अगर देखेंगे तो वो भी बहुत बड़ा एक मार्जिन होता है। तो देखिए फ्रेंड, जैसे कि यहाँ पर आपको मेरे ऑडियंस रिटेंशन का जो टाइम यहाँ पर नज़र आ रहा है ना, वो छः बजे से लेके और रात को पूरा ये 12 बजे तक का टाइम है। लेकिन यहाँ पर आपको देखना क्या है, जो ये लाइट कलर है, लाइट कलर का मतलब है कि कम ऑडियंस उस टाइम YouTube देख रही है, यानी कि जो मेरा कंटेंट जो ऑडियंस देखना पसंद करती है ना, वो इस टाइम कम देखती है, जो लाइट कलर है। और जो डार्क कलर फ्रेंड्स यहाँ पर है ना, डार्क कलर का मतलब है कि इस टाइम मेरा कंटेंट देखने वाली ऑडियंस ज़्यादा YouTube यूज़ कर रही है या ज़्यादा वो YouTube को चला रही है। तो जब मैं इस टाइम वीडियो अपलोड करूँगा तो जब मेरी ऑडियंस इस टाइम ज़्यादा YouTube पर है तो मेरी ऑडियंस के पास वीडियो जाएगी, वीडियो जाएगी तो ज़्यादा ऑडियंस उस पर क्लिक करेगी, वीडियोस देखेगी। और जब वीडियोस देखेगी और शुरू में जब व्यूज़ एक बार आते हैं ना, जब आपके इंप्रेशन पड़ते हैं शुरू में, और जब क्लिक थ्रू रेट CTR जो आपके वीडियोस पर जब बढ़ती है शुरू में, तो YouTube का एल्गोरिदम उसको आगे प्रमोट करता है। वो समझ जाता है कि इस इस वीडियो के अंदर कुछ ना कुछ है, इसीलिए लोग इसको ज़्यादा देख रहे हैं शुरू में ही। तो दोस्तों ये आपको फीचर यूज़ करना चाहिए YouTube का। और एक बात और ध्यान देने वाली बात क्या है दोस्तों, क्योंकि जब हम मान लीजिए बिना टाइम, मान लीजिए अब ये टाइम है, यहाँ पर मेरी ऑडियंस ही नहीं है, ठीक है, आपको दिख रहा है पूरा फीका कलर यहाँ पर है, लाइट कलर है, मेरी ऑडियंस यहाँ पर वीडियोज़ ही नहीं देख रही इस टाइम पर। अब मैं इसी टाइम वीडियो डाल दूँ, जैसे कि ये 12 बजे का टाइम यहाँ पर रात के 12 बजे का टाइम है, और मैं रात के 12 बजे यहाँ पर वीडियो डाल दूँ, तो कोई ऑडियंस ही नहीं होगी वहाँ पर जो YouTube देख रही है, तो कोई व्यूज़ ही नहीं आएगा। सिंपल सी बात है फ्रेंड्स। और अगर जब इस टाइम मैं डालूंगा तो इस टाइम तो मेरी जो ऑडियंस है या पब्लिक है वो वीडियो देख रही है, तो इस टाइम जब मैं डालूंगा तो ऑटोमेटिक वो वीडियोस को देखेंगे ही, और जब देखेंगे तो वीडियोस पे वॉच टाइम आएगा, CTR बढ़ेगा, CTR बढ़ेगा तो YouTube के एल्गोरिदम में वो प्रमोट होगी, प्रमोट होगी तो उस पर व्यूज़ आने के चांसेस, वायरल होने के चांसेस बहुत गुना ज़्यादा बढ़ जाते हैं। दोस्तों इस फीचर को आप एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए। YouTube ने आपको ये फीचर दिया है तो इसका मतलब इसका बहुत इंपैक्ट ज़रूर होता होगा। जब आप इस फीचर को एक बार यूज़ करने लग जाएंगे तो आप खुद ही देखेंगे कि जब आपकी वीडियोस पे जो व्यूज़ आते थे 10, 20, 50, 100, 150, 200, 1000, वो आगे चल के आपकी वीडियोज़ पे व्यूज़ जो हैं वो काफ़ी तादाद में आने लग जाएंगे। तो फ्रेंड्स कैसी लगी आपको इन्फॉर्मेशन प्लीज़ कमेंट करके बताना। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो उसको लाइक करना, शेयर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना इस तरह की YouTube से जुड़ी हुई अच्छी अच्छी इन्फॉर्मेशन के लिए। तो अभी के लिए इतना ही, फिर से मिलेंगे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय।